यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि क्रिया किसे कहते हैं, क्रिया के भेद कितने होता है, उनके भेद का परिभाषा क्या है। कहने का मतलब कि क्रिया के बारे में जितना भी आप लोगों को पढ़ना है ना, वह सब कुछ इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं। यदि आप क्रिया के बारे में सब कुछ अच्छे से सीखना चाहते हैं और वो भी इस तरह से कि एक ही वीडियो देखने के बाद आपको हमेशा के लिए याद हो जाए, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक और ध्यान से जरूर देखिएगा। यह वीडियो जैसे ही खत्म होगा ना, आप क्रिया के बारे में सब कुछ अच्छे से सीख जाएंगे। तो चलिए अब इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो देखिए, क्रिया को इंग्लिश में कहते हैं वर्ब। अब हम यह समझ लेते हैं कि क्रिया का परिभाषा क्या होता है। तो देखिए, जिस शब्द से किसी काम का करना या होना प्रकट हो उसे क्रिया कहते हैं। क्रिया कहते किसे हैं? तो जिस शब्द से किसी काम का करना या होना प्रकट हो उसे क्रिया कहते हैं। इसे आसान भाषा में बोले तो जिस शब्द से हमें यह मालूम चलता है कि कोई काम हो रहा है या फिर होने वाला है, उसे ही क्रिया कहते हैं। जैसे कि खाना, पढ़ना, लिखना, सोना, यह सब जो शब्द हैं इनसे क्या मालूम चलता है यह काम हो रहा है या फिर होने वाला है। सामान्य रूप से कर्म, जाति तथा रचना के आधार पर क्रिया के दो भेद हैं। क्रिया के कितने भेद हैं? तो क्रिया के मुख्य रूप से दो भेद हैं। और यह किस आधार पर है? तो कर्म के आधार पर, जाति के आधार पर तथा रचना के आधार पर है। या आप इस तरह से भी सिंपल भाषा में कह सकते हैं कि क्रिया के दो भेद होता है। पहला होता है akarmak kriya और दूसरा होता है sakarmak kriya। पहला कौन सा होता है? तो पहला होता है akarmak kriya और दूसरा होता है sakarmak kriya। तब हम एक एक करके इन दोनों का परिभाषा समझते हैं। तो पहले हम समझ लेते हैं यह कि akarmak kriya किसे कहते हैं। देखिए, इसके नाम में ही इसका परिभाषा है। यहाँ पर है अ। अ का मतलब क्या होता है? अ का मतलब सामान्यतः इस तरह से शब्द में लगा दिया जाता है तो अ का मतलब होता है नहीं, और कर्म यानी कि जिसमें कर्म नहीं हो। तो देखिए, इसका परिभाषा भी इसी तरह से है कि जिस क्रिया में कार्य का फल कर्ता पर पड़ता है, अर्थात जिसमें कर्म नहीं होता है, उसे ही akarmak kriya कहते हैं। जैसे कि श्याम रोता है, इसमें कोई कर्म नहीं है, वह हंसता है, इसमें भी कोई कर्म नहीं है। यह रोना हुआ या फिर हंसना हुआ, इसका जो फल है यह किस पर डायरेक्ट पड़ता है? तो डायरेक्ट कर्ता पर पड़ता है। यानी कि रोने का काम कौन कर रहा है? श्याम कर रहा है। डायरेक्ट इसका फल जो है श्याम पर पड़ रहा है। यहाँ पर भी हंसना, इसका जो फल है डायरेक्ट किस पर पड़ रहा है? तो इस पर वह पर पड़ रहा है। तो इस तरह की जो क्रिया होती है इसमें कर्म नहीं होता है, या फिर इस तरह के कोई वाक्य होता है, या फिर जिस क्रिया के कार्य का फल कर्ता पर पड़ता है उसे ही akarmak kriya कहते हैं।
अब हम समझते हैं कि sakarmak kriya Kise Kahate Hain. तो देखिए, इस क्रिया में कर्म रहेगा। तो जिस क्रिया में कार्य का फल कर्ता पर न पड़कर किसी दूसरी जगह पड़ता है, अर्थात जिसमें कर्म रहता है, उसे sakarmak kriya कहते हैं। जैसे कि राम खाना खाता है, तो यहाँ पर जो खाता हुआ यह कर्म हुआ ना, और इसका फल किस पर पड़ रहा है? तो खाना पर पड़ रहा है, ठीक। इसके बाद अगला है कि वह जाता है, तो यहाँ पर जो जाना क्रिया हुआ या जाता क्रिया हुआ, इसका फल वह पर नहीं पड़ रहा है। देखिए, क्योंकि वह जाता है तो वह कहाँ जाता है? कहीं पर जाता होगा ना, तो जिस जगह पर जा रहा है ना उस पर पड़ रहा है। उसके बाद अगला है कि वह विद्यालय जाता है। यहाँ पर यह जो जाना का फल जो है यह वह पर न पड़कर विद्यालय पर पड़ रहा है। तो जिस क्रिया में कार्य का फल कर्ता पर न पड़कर किसी दूसरी जगह पर पड़ता है, अर्थात जिसमें कर्म रहता है, उसे ही sakarmak kriya कहते हैं।